Ghatna Chakra में आपका स्वागत है। मैं हूं विपुल सिंह। तमाम खास मेहमान हमारे साथ बने हुए हैं। आज हम दो खास मुद्दों पर चर्चा कर रहे हैं। सबसे पहले बात करेंगे एनएसजी को लेकर के। अभी भी संशय बरकरार है। चीन जिस तरीके से इस पूरे मामले को लेकर के अड़ा हुआ है और कहना यह है कि एनपीटी पर जिन देशों ने साइन नहीं किए हैं उनकी एंट्री एनएसजी में नहीं हो सकती है, बल्कि इस मामले को लेकर के अमेरिका और चीन आमने सामने दिखाई दे रहे हैं। अमेरिका भारत के समर्थन में खड़ा है और चीन ने अमेरिका पर भी टिप्पणी की, कहा यह कि नियम तो अमेरिका ने ही बनाए थे। क्या कुछ स्थिति होगी? 24 तारीख को दक्षिण कोरिया की राजधानी सियोल में बैठक होने जा रही है। 48 में से 29 देशों का समर्थन भारत को हासिल है, लेकिन क्या चीन अड़ंगा डाल करके भारत की एंट्री को रोक सकेगा? इन तमाम पहलुओं पर बातचीत करते हैं। हमारे साथ तमाम खास मेहमान जुड़ चुके हैं। आनंद साहू जी, नेता भारतीय जनता पार्टी के, नीता मिश्रा जी हमारे साथ मौजूद हैं कांग्रेस पार्टी की। राजनीतिक विश्लेषक के तौर पर हमारे साथ रामाधार शर्मा जी हैं, पुष्पेंद्र कुलश्रेष्ठ जी हमारे साथ हैं वरिष्ठ पत्रकार। सबसे पहले टिप्पणी पुष्पेंद्र जी आपसे जानना चाहेंगे, 24 तारीख को अभी तक इस बात की स्थिति स्पष्ट नहीं है, क्योंकि चीन की तरफ से ये सोमवार को जो बयान आया, ये कहा गया कि एजेंडे में ही नहीं है कि भारत की सदस्यता को डिस्कस करना है या नहीं, लेकिन हमने देखा मंगलवार को आज जो स्टेटमेंट वहां के विदेशी मंत्रालय के प्रवक्ता की तरफ से आया है कि वो भारत का विरोधी नहीं है, बल्कि जो नीतियां हैं उसको लेकर के डिस्कशन होना चाहिए कि जो गैर एनपीटी के देश हैं क्या उनकी एंट्री हो सकती है, उसके लिए अलग से फ्रेमवर्क तैयार होना चाहिए। आप कैसे देख रहे हैं इसे, इस पूरे मसले को लेकर के?
देखिए, जितने भी तर्क दिए जा रहे हैं ये बड़े निराधार टाइप के तर्क हैं।
हम्म हम्म
अगर चाइना इन 48 देशों का जो समूह है, अगर वो इसमें मेंबर है और बहुत इंपॉर्टेंट मेंबर है, तो उसको ये भी समझना चाहिए कि झूठ ऐसा बोला जाए कि जिसको दुनिया मान ले।
हम्म हम्म
और ये कोई एजेंडा ऐसा नहीं है जो कल परसों हुआ हो। जब पिछली मीटिंग के बाद जब अगली मीटिंग का एजेंडा होता है वो पहले से तय हो जाता है कि अगली मीटिंग में ये ये होगा।
हम्म
और भारत की सदस्यता को लेकर के ये एजेंडे में पहले से है। तो चीन का ये कहना कि ये एजेंडे में नहीं है, तो ये तमाम पिछले पंद्रह दिन से तमाम सारी बातें जो आ रही थी, जो उनका ग्लोबल टाइम्स जो सरकारी पेपर है उसमें जो बातें कही जा रही थी, फिर वो गलत थी।
जी। हम्म जी। हम्म हम्म
तो एक तो बात यह है। दूसरी बात आप ये देखें कि ये कोई सन चौहत्तर में बना है ये ग्रुप, और इसके अंदर जो बात तर्क ये दिया जा रहा है खासतौर से चाइना की तरफ से कि साहब जिन्होंने एनटी एनपीटी पे साइन नहीं किए हैं उनको जो है सदस्यता न दी जाए।
जी। हम्म हम्म
फ्रांस इसका मेंबर बना, उसने आज तक एनपीटी पे साइन नहीं किए हैं, ये भी आपको पता है।
हम्म
दूसरी बात आप देखें कि इसमें बहुत सारे मुल्क जो हैं बहुत छोटे छोटे मुल्क हैं जो दुनिया की पॉलिटिक्स में उनका बहुत कम रोल रहता है।
जी।
अब उसमें चाहे <clears throat> लाटविया हो, लग्जमबर्ग हो, माल्टा हो, रोमानिया हो, सर्बिया हो, स्लोवाकिया हो, ये बड़े छोटे छोटे मुल्क हैं।
जी।
अगर हम यूएन सिक्योरिटी काउंसिल को देखें तो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में जो पाँच परमानेंट मेंबर हैं, जिन्हें दुनिया के सबसे पावरफुल मैन कहा जाता है, उसमें चाइना को छोड़ करके चारों भारत के साथ खड़े हैं।
हम्म।
और भारत के साथ ही नहीं खड़े हैं, बल्कि वो अपनी ताकत का और अपने इन्फ्लुएंस का इस्तेमाल सारे देशों में एक पीआर की तरह कर रहे हैं।
हम्म।
और ये अपने आप में एक अजीबोगरीब स्थिति में देखता हूँ कि जो भारत के पक्ष में ये बनी है कि चाहे वो अमेरिका हो, चाहे वो रशिया हो, चाहे यूनाइटेड किंगडम हो, चाहे फ्रांस हो, चाहे जापान हो, ये तमाम सारे मुल्क भारत के बिहाफ पे दूसरे देशों से बात कर रहे हैं।
हम्म।
ये कम देखने को मिलता है, खासतौर से एक इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, कि दुनिया के बड़े वो पाँच दस लोग जो पूरी दुनिया की राजनीति को चलाते हो, इकोनॉमिक्स को चलाते हो, वो देश भारत की इसमें सदस्यता के लिए तमाम सारी चीजों को जानने के बावजूद भी उसका एक पीआरओ की तरह से काम कर रहे हैं। ऐसे में चाइना का यह तर्क कि आप भारत को इसलिए नहीं देना चाहिए कि यहाँ का शक्ति संतुलन बिगड़ेगा, एक बात।
ठीक।
जब चाइना परमानेंट काउंसिल का मेंबर है, सिक्योरिटी काउंसिल का, जब चाइना इसका मेंबर है, तब यहाँ का शक्ति संतुलन नहीं बिगड़ता है। फिर पाकिस्तान को भी यही उन्होंने रटा दिया है कि आप जब आप भी यही बात कहें। तो भारत ने एक बात बड़ी सही की है, जो परसों अतरसों सुषमा स्वराज का जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, जब उनसे यह पूछा गया कि आप पाकिस्तान के विरोध में हैं, तो उन्होंने कहा कि पहली बात तो हम इसके सदस्य नहीं है, लिहाजा हमारे पाकिस्तान के विरोध करने न करने का कोई प्रश्न नहीं उठता, और पाकिस्तान को एंट्री मिले इसका हमने कहीं यह नहीं कहा है कि यह विरोध है।
हम्म। हम्म। ठीक। हम्म।
अगर पाकिस्तान को सारे देश सपोर्ट करते हैं तो पाकिस्तान की एंट्री को मान लेना चाहिए, लेकिन हमारे विरोध न करने और न करने का कोई मतलब नहीं है। दूसरी, उन्होंने चाइना के बारे में यह बात की कि चाइना भारत की एंट्री का विरोध नहीं कर रहा है।
हम्म।
उन्होंने कहा कि कुछ तकनीकी बातें कह रहा है वो। तो तकनीकी बातों में एक तो यह है कि एनटीपी, एनपीटी पे साइन नहीं किए हैं, तो वो सबके सामने पता है कि ये बात अमेरिका को भी पता है, ये फ्रांस को भी पता है, ये रशिया को भी पता है, तो सिर्फ चाइना इस पे क्यों खड़ा हुआ है? सबसे बड़ा सवाल यह है कि चाइना अपनी इच्छा को पाकिस्तान के माध्यम से पूरा करना चाहता है। यह सबको पता है कि अगर भारत यहाँ शक्तिमान बनेगा तो वो चैलेंज पाकिस्तान के लिए नहीं है, वो चाइना के लिए है।
हम्म। ठीक।
अब चाइना सीधे तौर पे नहीं कहना चाहता तो उसने पाकिस्तान का हाथ पकड़ लिया है।
हम्म।
और पाकिस्तान की स्थिति यह है कि जब भारत के प्रधानमंत्री यूएस में भाषण दे रहे थे, उस रात में इतना पैनिक हुआ पाकिस्तान कि उनके फॉरेन मिनिस्टर ने रशिया को, न्यूजीलैंड को फोन किया और इस बात को रोका।
फोन किया, बिल्कुल।
लेकिन अभी जो मैं कल भी मैंने शायद इस बात को कहा था और मैं फिर कहूँगा, हिंदुस्तान में मिड डे अखबार के एडिटर हैं राज चिंगप्पा, उनसे डायरेक्ट पुतिन की बात हुई है, प्रधानमंत्री की तरफ से भी बात हुई है, लेकिन उस इंटरव्यू में साफ कहा है भारत हमारा ट्रेडिशनल पुराना दोस्त है, इस मामले पे हम भारत के साथ खड़े हैं, हम भारत का विरोध नहीं करेंगे।
जी। हम्म।
तो भारत की जीत इन 48 देशों में सबसे बड़ी यह है कि इस देश के जितने भी पावरफुल मुल्क हैं, जिनका भी आप नाम ले लें, सब भारत के साथ खड़े हैं।
ठीक।
सवाल यह है कि 24 तारीख को सियोल में जब एजेंडे पे यह बात आएगी तो यह भी पता चलेगा कि कौन कौन लोग विरोध में हैं। और अमेरिका का इंफ्लुएंस, रशिया का इंफ्लुएंस, फ्रांस का इंफ्लुएंस, जर्मनी और जापान का इंफ्लुएंस कितना काम करता है।
हम्म। ठीक रामाधार जी, जिस तरीके से जो तमाम बड़े देश हैं वो भारत के समर्थन में हैं, ऐसे में क्या चीन के ऊपर भी ये दबाव होगा कि वो बिल्कुल अलग थलग ना पड़े और इस तरीके से कम से कम अगर वो भारत के साथ, चूंकि पड़ोसी मुल्क भी है, अगर इस तरीके का मैसेज जाता है कि वो बिल्कुल भारत के खिलाफ खड़ा है तो ये दोनों देशों के लिए भी ठीक नहीं होगा और चीन को इस समय भारत की आवश्यकता कई लिहाज से है।
देखिए, चीन जो है वो अभी शक्ति एशिया में शक्ति संतुलन के पलड़े पे अपने आप को सबसे भारी बनाए रखने के लिए परेशान है। वियतनाम उसका विरोध कर रहा है, जापान से उसका परमानेंट विरोध है, भारत से भी संबंध उसके बहुत मधुर नहीं है। ठीक है, संबंध ठीक ठाक है लेकिन बहुत मधुर नहीं है। पाकिस्तान से उसके मधुर संबंध है, श्रीलंका से उसके संबंध इधर मधुर होते जा रहे हैं। भारत को घेरने के लिए वो हमारे पड़ोस में नेपाल में अपना हस्तक्षेप ज़्यादा से ज़्यादा करने के प्रयास में लगा पड़ा है शुरू से ही। हमारे अरुणाचल प्रदेश पर अपनी दावेदारी दे के बराबर हमको अस्थिर करने का पूर्वोत्तर में भी प्रयास करता रहा है। तो चीन चीन इस बात को भूल चुका है।
और इधर और इधर पाकिस्तान को भी सपोर्ट कर रहा है।
पाकिस्तान को तो सपोर्ट करना मजबूर, अब उसके साथ खरीद बिक्री का धंधा है। अक्साई चीन के एरिया को हम हमारा जो इलाका था जिसको पाक ने अपना कब्जा कर लिया था हमारे इलाके में, उस इलाके को उसने पाक, पाकिस्तान से खरीद लिया। तो ये तो इंटरनेशनल ट्रीटी के भी खिलाफ है। अभी हम लोग रोज देखते हैं कि वो नए नए द्वीप बना रहा है, ये भी इंटरनेशनल ट्रीटी के खिलाफ है। तो चीन चाहता है कि उसके पड़ोस में दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र ऐसी गद्दी पर ना बैठे, ऐसे जगह पर ना पहुंचे जहां से उसका कान ऐंठा जा सकता हो। और पाकिस्तान का यहाँ इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि एनएसजी में सर्वसम्मति का कानून लागू है, मेजोरिटी वगैरह का कोई का, एक भी अगर विरोध कर देगा तो मुश्किल आ जाएगा।
वोटिंग का वो नहीं, हाँ।
अब यूरोप के देशों में आप देखें तो आयरलैंड की भूमिका बहुत नगण्य है, लेकिन आयरलैंड भी विरोध कर रहा था। अभी उससे भी बात हुई है, हमारे सरकार के प्रतिनिधियों ने आयरलैंड से भी बात किया है और उनका रुख थोड़ा नर्म हुआ है। आयरलैंड से हमारा हमारी कोई प्रतिद्वंदिता नहीं है। हमारे हमारे शिक्षण संस्थान वहां पे अपने लोगों को विजिटिंग प्रोफेसर्स के रूप में भेजते हैं और मजे की बात यह है कि उसके लिए हमारी सरकार कोई शुल्क नहीं लेती है। उसके बावजूद चीन ने उसको कन्विंस करके हमारे खिलाफ खड़ा करने का काम किया। तो चीन यहाँ पे देखता है कि मेरी दादागिरी एशिया में चैलेंज अगर कोई कर सकता है तो हिंदुस्तान कर सकता है, इसीलिए वो विरोध कर रहा है।
ठीक, चल एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक ले रहे हैं, तुरंत लौट रहे हैं, इसके तमाम और पहलुओं पर भी बातचीत करेंगे, बने रहिए हमारे साथ।
Ghatna Chakra में ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। हम बात कर रहे हैं भारत की एनएसजी में सदस्यता को लेकर के जिस तरीके से चीन ने अड़ंगा डाला हुआ है, उससे क्या 24 तारीख को होने वाली बैठक पे क्या कुछ असर होगा, अमेरिका खुलकर के भारत के समर्थन में है, क्या कुछ इसके परिणाम होंगे, इन तमाम पहलुओं पर बातचीत हम कर रहे हैं। आनंद जी, आपसे जानना चाहेंगे खासतौर से चीन और पाकिस्तान, पाकिस्तान की तरफ से जो है संसद के अंदर सरताज अजीज ने बयान दिया है कि भारत की एनएसजी में जाने की तमाम कोशिशों को पाकिस्तान ने सफलतापूर्वक नाकाम कर दिया है। कैसे देखें सरताज अजीज को इस स्टेटमेंट को?
विपुल जी, पहले तो शुरू करूंगा कि पाकिस्तान और चाइना ये भारत का विरोध नहीं कर रहे हैं, एक तरह से अब अमेरिका का विरोध कर रहे हैं, क्योंकि अमेरिका जिस तरह से खुले दिल से, तहे दिल से भारत के समर्थन में आ गया है और एक्सपोर्ट लाइसेंस पॉलिसी के अंदर एक ड्यूअल यूज में न्यूक्लियर एनर्जी और न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का कैसे आगे ट्रेड प्रमोशन हो, इसके ऊपर एक तरह से बहुत डीपली भारत और अमेरिका का एक एग्रीमेंट हो गया है।
जी। हम्म। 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 हम्म।
हालांकि अभी न्यूक्लियर सेक्टर में अभी एक परसेंट भी हमारा बहुत ज़्यादा उसमें बिजनेस नहीं है, लेकिन आने वाला समय में जिस प्रकार से न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का बहुत ज़्यादा पदार्पण हो रहा है और वो भारत एक बड़ा मार्केट है और दुनिया भर के देशों के लिए भी भारत एक लीडर के रूप में डेवलप हो सकता है।
हम्म। जी। हम्म।
और जहां तक अमेरिका का और यूएन जितने मेंबर्स हैं उनका अगर भी इंटरेस्ट देखेंगे तो कहीं ना कहीं भारत एक पीसफुल कंट्री के ऊपर लोग मान रहे हैं।
हम्म।
और इसके लिए अगर कहीं मुझे ये भी लग रहा है डाउट कि अगर चाइना इस तरह का हरकत किया तो कहीं ऐसा भी हो सकता है कि यूएन के जो परमानेंट मेंबर हैं वो सब मिलके चाइना को भी एक बड़ा एक करारा जवाब देने की ताकत रखते हैं।
जी। जी। हम्म।
क्योंकि अगर आप देखेंगे, देखेंगे अगर डीपली तो यूएन सिक्योरिटी के जो परमानेंट मेंबर हैं उनको भी वीटो पावर है कि they should implement certain demands.
जी।
अगर भारत को अगर ये कह रहे हैं कि नहीं हम सब सपोर्ट कर रहे हैं, सारे लोग कर रहे हैं, उसके बाद अगर चाइना ये सब हकीकत जानने के बाद without any valid reason if they oppose the Indian membership, निश्चित रूप से मुझे लगता है चीन को मुंह की खानी पड़ेगी और पाकिस्तान तो उसको हम गिनते नहीं हैं।
जी। उसमें लेकिन उसमें, उसमें आनंद जी के पेच फंसा। जी, जी। hmm. हम्म। ठीक। हम्म। नीता जी, जी।
तो मुझे लगता है कि पहली बार भारत की रणनीति आदरणीय नरेंद्र मोदी जी, प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में जिस प्रकार से आगे बढ़ी है, मुझे लगता है आप देखिए जापान, स्विट्जरलैंड, कनाडा, फ्रेंच, मतलब सारे देश जो एक के बाद एक मतलब अमेरिका के अलावा जो डेवलप्ड नेशन है या डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं छोटे मोटे कंट्रीज़ तो अमेरिका के इशारे में वो इमीडिएट सपोर्ट कर देंगे।
जी। ठीक, जी, जी। हम्म। हम्म। जी जी जी। हम्म। हम्म।
लेकिन मुझे लगता है जो लोग एंटी देखते थे पहले भारत को, आज वो लोग भी सपोर्ट कर रहे हैं एक्सेप्ट चाइना।
ठीक। हम्म।
तो मुझे लगता है कि डेफिनेटली हमारे फॉरेन मिनिस्टर सुषमा स्वराज जी का एक बयान आया था, उन्होंने भी संतोष ज़ाहिर किया था और ये कहा था कि चाइना भी सपोर्ट ज़रूर करेगा और हमें ज़रूर ये मेंबरशिप मिलेगा।
ठीक। चलिए नीता जी आपसे जानना चाहेंगे, दो तीन पेज हैं इसमें। एक तो ये कि इसमें वोटिंग नहीं होती है, क्योंकि अभी तक 48 में से जो मोटी मोटी देश सामने आए हैं, उनतीस तो पूरी तरीके से भारत के समर्थन में है, बाकी कई सारे छोटे छोटे देशों के साथ भारत की बात लगातार चल रही है और भी देश शामिल हो सकते हैं, लेकिन जो आम सहमति वाला इसमें एंगल है वो एक मुश्किल लग रहा है, हो सकता है। हालाँकि चीन लगातार बातें कर रहा है, लेकिन अमेरिका की तरफ से चीन का जो पलटवार आया है, वो व्हाइट हाउस के प्रेस सचिव जॉश अर्नेस्ट और विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता जॉन किर्बी ने बाकायदा अलग अलग स्टेटमेंट जारी करके जो तमाम देश हैं, 48 देश, उनसे ये अपील की है कि सभी देशों की सरकारें भारत का जो आवेदन है उसका समर्थन करें। कैसे देख रही हैं आप भारत की पोजीशन को, कैसे देख रही हैं?
देखिए जहाँ तक बात है कि सारे ही 48 देशों से समर्थन मिलना है तो अगर इसको देखें और जिस तरह चाइना इतना ज़्यादा विरोध कर रहा है तो उसको देखते हुए तो पोजीशन उतनी स्ट्रांग नहीं लग रही, लेकिन एट the same time ये कहना भी गलत नहीं कि आ, पहले भी देखिए 2008 में क्या हुआ था यूपीए सरकार में, तब जो सैंक्शंस थे एनएसजी के तहत वो भी यूएस की ही मदद से उन सैंक्शंस को हटाया गया था और हमारे यहाँ न्यूक्लियर डील जो हमारी है वो सक्सेसफुल हुई थी।
हटाया गया। हम्म।
तो आज की तारीख में भी अमेरिका हमारा पूरा साथ दे रहा है और साथ ही नहीं बल्कि आ, आ, बाकी लोगों को भी, बाकी देशों को, बाकी जो मेंबर स्टेट्स हैं, कंट्रीज हैं, उनको भी इन्फ्लुएंस करने की किसी ना किसी तरह कोशिश कर रहा है।
हम्म।
इसलिए यूएस का साथ होना, बाकी भी कई बड़े बड़े देश जैसा पुष्पेन जी आप सबने अभी बताया, वो किस तरह से भारत का साथ दे दे रहे हैं, इसमें दूसरों को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश कर रहे हैं, तो मुझे लगता है इसको देखते हुए भारत बहुत बहुत स्ट्रांग है, उसकी पोजीशन हर तरह से इस समय स्ट्रांग है।
जी। हम्म। ठीक। हम्म।
एक चीज और मैं कहना चाहूंगी कि चाइना ने फिर अभी कहा है कि ये <clears throat> एजेंडे में नहीं होगा, लेकिन देखिए पहले भी जब जर्मनी में याद करें आप तो तब जब हुआ था तब भी यही हुआ था कि ये एजेंडे के तहत नहीं आएगा, लेकिन बाद में जर्मनी चेयरमैन था और उसने इसको अलाउ किया।
हम्म।
तो आशा तो यही है कि अभी सियोल में भी अलाउ करेंगे और आ, कोशिश हमें करनी चाहिए कि किसी भी तरह से इतना सपोर्ट हम आ, हासिल कर लें कि एनएसजी के मेंबर हम बन जाएं, क्योंकि भय उस दिन का है कि मान लीजिए अगर चाइना कभी चेयरपर्सन चेयरमैन बन जाता है, चाइना के यहाँ अगर आ, ये एनएसजी की मीटिंग होती है तो प्लीनरी या कोई सेशन होता है, तब मुझे लगता है जिस तरह का अभी चाइना ने स्टैंड ले रखा है वो हमारे लिए फिर एक ऐसी स्थिति पर
हम्म। हम्म।
घातक होगा।
जी, जी घातक हो सकता है।
ठीक। आ,
और अब जहाँ तक पाकिस्तान का सवाल है तो इधर चाइना हर तरह से, जैसा कि पाकिस्तान देख लीजिए, श्रीलंका देख लीजिए या साउथ चाइना सी को भी देख लीजिए आप, वहाँ पर भी चाइना किस तरह अपने को बढ़ाने में लगा हुआ है।
हम्म।
तो इसलिए भारत के लिए जरूरी है कि अपने सिविल न्यूक्लियर प्रोग्राम के लिए और अपनी सुरक्षा को भी ध्यान में देते देखते हुए अपनी पोजीशन को इम्प्रूव करने के लिए जरूरी है कि एनएसजी की किसी ना किसी तरह हमको मेंबरशिप मिलनी चाहिए।
मिलनी चाहिए। आप पुष्पेंद्र जी, दो सवाल हैं मेरे। एक तो ये कि तेईस तारीख को उज्बेकिस्तान में चीन के राष्ट्रपति के साथ कहा जा रहा है कि प्रधानमंत्री की मुलाकात हो सकती है तेईस जून को, उसमें शायद कोशिश ये होगी उनको कन्विंस करने की, क्या कुछ उम्मीदें आपकी वहां से हैं? दूसरा, आज जो इस्लामाबाद के अंदर जो संसद में सरताज अजीज की तरफ से स्टेटमेंट दिया गया, बहुत क्रिटिसिज्म हो रहा था पाकिस्तान गवर्नमेंट का कि विदेश मा, मामलों में पूरी तरीके से सरकार फेल्योर रही है, नरेंद्र मोदी जिस तरीके से मुस्लिम कंट्रीज को खासतौर से भारत के नजदीक लेके आ रहे हैं, अमेरिका का जो समर्थन मिल रहा है उसको लेकर के तमाम मीडिया के अंदर बहुत निगेटिविज्म छाया हुआ था, नकारात्मकता छाई हुई थी। कैसे उनको आप देख रहे हैं और तेईस तारीख से क्या उम्मीदें हैं आपकी?
देखिए, मैं तेईस तारीख में इसलिए होपफुल हूं कि जब अमेरिका के यहां से ये मैसेज जाता है पूरी दुनिया में, और आपने अभी जैसे खुद कहा कि यूएस की तरफ से इस 48 देशों के तमाम लोगों से ये कहा गया है कि वो भारत का समर्थन करें।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
अब हम और आप शायद इस बात को ये समझ रहे हैं कि अमेरिका ने कहा कि बड़ी मेहरबानी होगी आप लोगों की कि अगर आप ये समर्थन करेंगे। अगर यूएस ये बात कहता है तो उसके पीछे उसकी शक्ति होती है और उस शक्ति का दंभ होता है कि वो जो कह रहा है उसका मतलब क्या है। वो रिक्वेस्ट नहीं है, वो जानता है कि तमाम सारे मुल्क जो हैं, जिन जिन के भी आप नाम ले रहे हैं, उनकी क्या हैसियत है वर्ल्ड स्थिति में।
निर्देश है।
अगर अमेरिका ने यह मैसेज दिया है कि उन सबका समर्थन करें, रशिया अगर ये कह रहा है मैं समर्थन कर रहा हूं, यूके, फ्रांस, जर्मनी, जापान कह रहा है मैं समर्थन कर रहा हूं, तो अमेरिका के इस मैसेज का सीधा सीधा मतलब है कि अगर ये बात नहीं मानी गई तो ये सीधे तौर पे अमेरिका की रिट को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर चैलेंज करने की बात है।
हम्म।
और कौन चैलेंज कर रहा है?
हम्म।
इस्टोनिया, क्रोएशिया, जिनकी इनकी स्थिति शायद एक हफ्ते भर की ऐसी नहीं है कि जहां अमेरिकन अपनी चीज सोर्सेज को हटा लें तो ये चल पाएंगे।
हम्म।
तो एक तो ये बड़ा सख्त मैसेज है।
जी।
दूसरी बात, सुषमा स्वराज का एक बयान और आया है।
हम्म।
जब वो ये तमाम बातें उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान के कोई विरोधी नहीं हैं, पाकिस्तान को भी उसमें वो सब मिलना चाहिए, लेकिन उन्होंने साथ साथ ये भी कहा कि भाई हमने जो भी न्यूक्लियर डिवाइस हासिल की है वो स्मगलिंग और चोरी से नहीं की है।
हमने अपनी इस न्यूक्लियर डिवाइस को स्मगल करके बाहर नहीं बेचा है।
हम्म।
तो ये जो दोनों बातें हैं, ये पाकिस्तान के ऊपर हमला है। आज नॉर्थ कोरिया जो है, जो पूरी दुनिया को चैलेंज कर रहा है, जिसका एक डिक्टेटर जो है वो जो दिल चाहे कर देता है कि उसका विदेश मंत्री अगर बैठी हुई सभा में सोता है तो शाम को ही उसको तोप के सामने लगा के उड़ा देता है।
जी।
एक पागल जिसको कह सकते हैं, उसके पास न्यूक्लियर हथियार कहां से आए? ये पाकिस्तान ने बेचे, पैसा कमाया, और पाकिस्तान का जो फादर ऑफ न्यूक्लियर बम है उसकी स्थिति क्या है?
हम्म।
उसको जेल में रहना पड़ा, उसको भागना पड़ा। तो हम ये मान के चलें कि भारत और पाकिस्तान में कहीं कोई इस तरीके की समानता नहीं है, लेकिन चाइना को अपना स्कोर सेटल करना है। चाइना पाकिस्तान में इंटरेस्टेड नहीं है, चाइना को अपना स्कोर भारत से सेटल करना है।
नहीं।
हम्म।
वो ये जानता है कि तमाम शक्ति का जो मामला है, जिस तरीके से एक उभरती हुई इकोनॉमी भारत की आगे बढ़ रही है, तो आज चाइना के अंदर जितना हम ह्यूमन राइट की बात करते हैं, पूरी दुनिया में जितना ह्यूमन राइट का वायलेशन चाइना में है कहीं हो ही नहीं रहा।
जी।
लेकिन चाइना में न डेमोक्रेसी है, न कोई अखबार है, न रेडियो है, न विदेशी मीडिया है। वो जो कहता है उसके अलावा वहां दूसरा कोई कंट्रडिक्शन करने वाला नहीं है। अगर भारत जैसा मीडिया होता तो चाइना बहुत पहले समाप्त हो चुका होता। अगर हमारे यहां की तरीके से चीजें आती तो समाप्त हो जाता। लेकिन यह भी दुनिया नहीं मतलब इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है कि चाइना ने किस तरीके से नाजायज तरीके से तिब्बत के ऊपर अपना कब्जा जमा रखा है। और इसीलिए आप देखिए कि इसी संदर्भ में पिछले 15-20 दिन के अंदर जब दलाई लामा ओबामा से मिलते हैं तो मिलने भर से चाइना बौखला जाता है। तो मैं जो बात आपसे कहना चाह रहा हूं कि जो अमेरिका डिप्लोमेसी करता है, उस डिप्लोमेसी का वो कहीं बटन दबाता है, दर्द कहीं होता है।
हम्म।
तो आप ये मान के चलें कि एनएसजी के मामले में जो अमेरिका ने स्टैंड बहुत स्ट्रांग लिया है, उसकी कड़ी में तिब्बत के दलाई लामा से मिलते ही चाइना को दर्द हुआ।
जी।
तो आप ये मान के चलें कि जब उसने ये मैसेज दिया है कि 48 देशों से कहा है कि आप भारत का समर्थन करें, इसका मैसेज है, इसमें रिक्वेस्ट नहीं है, इसमें ठोड़ी में हाथ डाल के नहीं पूछ रहा है कि मेहरबानी करके कर दें, आपको करना पड़ेगा, that is the message.
ठीक। हम्म। और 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 जो पीएम मोदी मिल रहे हैं उज्बेकिस्तान में, मिलने की उम्मीद है तेईस तारीख को।
देखिए, मैं ये मानता हूं कि एक तो बड़ी बात मैं ये कह रहा हूं कि नरेंद्र मोदी और उनकी टीम में जो भी लोग हैं, हम डोमेस्टिक लेवल पे बहुत सारी चीजें कह सकते हैं, पॉलिटिकल स्कोर के लिए कह सकते हैं।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
नरेंद्र मोदी लगातार कोई मौका नहीं छोड़ रहे हैं ऐसा कि जहां वो अपनी बात न कह पाए और अपनी बात कह रहे हैं, और किसी दुश्मन को के खिलाफ कुछ बोलना या किसी के खिलाफ कुछ कहना, उसमें शायद उनका कम इंटरेस्ट है।
टारगेट नहीं करना।
यूएई में जाकर भी उन्होंने आतंकवाद की बात कही और यह बात अलग है कि हमसे बड़ा स्टेटमेंट यूएई ने दिया। सऊदी अरब जो फंड करता है पूरे वहाबिज्म को, उसके खिलाफ भी सऊदी अरब बोला। तो नरेंद्र मोदी की कोशिश, चाहे अभी पांच देशों का जो मामला हो, उसके अंदर भी जिस तरीके से मैक्सिको को और स्विट्जरलैंड को उन्होंने मनाया और उनके जाने से पहले ही वहां चीजें हो गई, स्विट्जरलैंड को, स्वीडन को सॉरी, और अब भी वो जो जहां जा रहे हैं, अगर उनको मौका मिलेगा तो मैं समझता हूं कि उनकी डिप्लोमेसी की जो सबसे बड़ी चीज है कि वो वन टू वन रिश्ता बनाते हैं।
हम्म। जी। हम्म।
जिस तरीके से आपने देखा होगा कि मैक्सिको के एयरपोर्ट पे जब उनकी सारी मीटिंग हो गई तो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर ने अपनी कार में बैठा के उनको वेजिटेरियन खाना खिलाने ले गए। ये डिप्लोमेसी में बड़े जेस्चर होते हैं, इससे मैसेज जाता है कि आपकी कितनी केमिस्ट्री स्ट्रांग है।
हम्म पर्सनल
और जिस तरीके से आपने भाषण किया, उस भाषण के बारे में पाकिस्तान का हर टेलीविजन के अंदर रुदाली मचा हुआ है कि देखिए साहब उसको इतनी इज्जत मिली, नौ बार खड़े हुए लोग, पाँच बार इन्होंने ये किया, बहत्तर बार ताली बजाई। ये हम नहीं कह रहे, पाकिस्तान के टेलीविजनों में मुसीबत आई हुई है और पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर जो है वो हार्ट सर्जरी करा रहा है और हम कहां जा रहे हैं।
हम्म
पूरी दुनिया को देखिए, पाक मोदी ने कैप्चर कर लिया, इस्लामिक वर्ल्ड पे हमारी बड़ी पकड़ थी, उसमें भी मोदी चला गया, अब मंदिर बनाए जा रहे हैं और अब शेख मंदिर। तो ये तमाम क्या है, ये पाकिस्तान का फ्रस्ट्रेशन है। वो ये मानता था कि पूरी दुनिया में भारत को इस्लाम के नाम पे बदनाम करो, हिंदुओं के नाम पे बदनाम करो, मुसलमानों के कत्लेआम पे बदनाम करो। अब दुनिया नहीं सुन रही, दुनिया को बिजनेस चाहिए, दुनिया को इमोशनल बातें नहीं चाहिए, क्योंकि दुनिया मुझसे यह भी पूछती है कि अगर भारत में कुछ लोग मारे भी जा रहे हैं तो वहां तो समझ में आता है, लेकिन आपके यहां जो सात लाख लोग मारे गए हैं वो किसकी वजह से मारे गए हैं?
ठीक। हम्म हम्म
आप तो शियाओं को, अहमदियों को, कादियानी सबको मारते हैं भाई।
ठीक।
तो एक तरीके से इस सिचुएशन में भारत की डिप्लोमेसी को मैं एक सफल डिप्लोमेसी मानता हूं।
जी।
और अगर ये आप देखिए, अगर ये मेंबरशिप हो भी जाती है, एक मेंबरशिप तो हो चुकी है, आपको पता ही है, जो मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजिम है, उस
जी। बिल्कुल। हाँ।
कंट्रोल
M T R C
membership के बाद से पाकिस्तान परेशान है। अगर एनएसजी चली गई तो आपने इतनी बड़ी लाइन खींच दी है पाकिस्तान के सामने कि अब दुनिया को पता चल जाएगा कि पाकिस्तान क्या है और भारत क्या है।
ठीक।
जो पाकिस्तान पिछले कई सालों से लगातार अपनी स्थिति को भारत के बराबर मानता था और लगातार कहता था कि हम और भारत बराबर हैं, इस बड़ी लाइन से पाकिस्तान अपने आप बौना हो जाएगा और वो एहसास कमतरी का शिकार दोस्त देश है, वो इसी में खत्म होगा।
चलिए रामाधार जी, एक चीज आपसे जानना चाहेंगे। कहा जा रहा है कि भारत की कोशिश है कि बैकडोर से भी एंट्री की, क्योंकि 9 जून को वियना के अंदर भारत की तरफ से आवेदन दे दिया गया है और कहा गया उसे एक्सेप्ट भी कर लिया गया है। तो चीन भले ही कह रहा है कि इस मुद्दे पर जो है कोई चर्चा नहीं होगी, लेकिन भारत की एप्लीकेशन को एक्सेप्ट करने का मतलब है कि ये चर्चा हो सकती है। क्या उम्मीदें आप लगा करके बैठ रहे हैं, खासतौर से इस एप्लीकेशन को अगर मंजूर कर लिया गया है तो?
देखिए, भारत को एनएसजी की सदस्यता मिलेगी, समय अब अभी मिल जाएगा या फिर छह महीने बाद मिलेगा, ये विचार का बिंदु हो सकता है, लेकिन भारत को एनएसजी की सदस्यता मिलेगी ये पक्के तौर पर तय बात है।
जी।
चाहे अमेरिका में किसी की सरकार आ जाए, रूस में कुछ उलट पुलट हो जाए, फिर भी भारत को सदस्य। अभी देखिए, चीन जो है वो सीधे सीधे भारत के मुकाबले अपने आप को खड़ा नहीं कर रहा है, वो पाकिस्तान को खड़ा कर रहा है।
पाकिस्तान को खड़ा कर रहा है,
ये सिंपल गांव घर में ये पॉलिसी होता था कि हमको आपको डिमोरलाइज करना है तो मैं अपने थर्ड ग्रेड के सेवक को आपसे लड़ने को खड़ा कर दूंगा। यही काम पाकिस्तान कर, को खड़ा करके चीन कर रहा है।
चीन कर रहा है।
अब भारत की डिप्लोमेसी देखिए, पाकिस्तान अभी पुष्पेंद्र जी ने कहा कि हार्ट अटैक हो गया और सर्जरी कराना पड़ा प्राइम मिनिस्टर को, तो उसके साथ साथ हमें यह भी देखना होगा, ये बड़े बड़प्पन की बात है कि हमारे प्रधानमंत्री ने सबसे पहले उनको शुभका उनके जल्दी स्वास्थ्य लाभ के लिए शुभकामनाएँ दी और निश्चित रूप से उन्होंने उसका आभार व्यक्त किया।
स्वास्थ्य के लिए।
अब देखिए, पाकिस्तान आज के दिन में हिंदुस्तान के लिए, इंडिया के लिए कोई इशू नहीं है। अपने यहाँ वो बनाता रहे कि मैं पहलवान, मैं गामा पहलवान हूँ। अरे गामा बहुत जमाना पहले पाकिस्तान में था, अब हमारे पास तो सतपाल भी रिटायर हो चुके हैं, इसलिए ऐसी कोई बात नहीं है।
ठीक।
चीन चाहता है कि भारत के मुकाबले मैं पाकिस्तान को खड़ा रखूँ अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर, ताकि सीधे सीधे भारत मेरे आंख में उंगली ना डाल सके।
चलिए, बहुत छोटी छोटी टिप्पणी आनंद जी और अनीता जी से लेते हैं, उसके बाद अगले विषय पर जाते हैं। आनंद जी सबसे पहले आप।
देखिए, सीधे तौर पर अगर कहा जाए विपुल जी, तो चाइना कहीं ना कहीं अगर अंदर खाने अपने खुद का राष्ट्र में अगर देखे तो वो खुद ही डेमोक्रेसी की जो परिभाषा है उसमें वो कहीं ना कहीं फंसते नजर आता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और वो ऐसा वो तानाशाह राष्ट्र है, उसको लगता है कि दुनिया भी वही तानाशाही को पसंद करेगा, इसीलिए वो बीच-बीच में भारत का विरोध करके अपना तानाशाही का एक औरा दिखाने का कोशिश करता है। लेकिन आज जिस प्रकार से दुनिया भर के राष्ट्रों ने भारत का समर्थन करने के लिए आगे बढ़ा है, मुझे लगता है वो हर प्रकार से घिरते जा रहा है।
हम्म।
अगर भारत को इस प्रकार का विरोध का अगर सामना इस बार खुलेआम हुआ तो मुझे लगता है कि इकोनॉमी रूप से, ट्रेड के रूप से और दुनिया के राष्ट्रों के साथ जो उनका जो बायलैटरल एग्रीमेंट है बिजनेस को लेकर के, ये सारे देशों का उनको खामियाजा भुगतना पड़ सकता है।
हम्म। जी। ठीक।
क्योंकि अमेरिका खुले तौर पर यह कहा है कि नहीं, भारत को मेंबरशिप मिलना चाहिए, और उसके बाद अगर इस तरह से विरोध करे तो निश्चित रूप से भारत भी
जी। हम्म। ठीक। जी। नीता जी।
विपुल जी,
जी।
चाइना को
जी जी।
नहीं नहीं, एक लाइन
एक अपना उसकी हैसियत दिखा सकता है।
चल।
जहां तक उनका जो मार्केट है, रिटेल मार्केट, जिस प्रकार से भारत के ऊपर बहुत बड़ा एक निर्भरता है, तो मुझे लगता है कि भारत भी अब चुप बैठने वाला नहीं।
जी। जी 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 जी। हम्म। ठीक। चल नहीं।
देखिए, भारत के साथ एक एक लाइन हम
देखिए,
बहुत बहुत संक्षेप में।
मैडम कह रहा बहुत संक्षेप में।
जी। हम्म।
भारत की आज के दिन में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ये स्थिति नहीं है कि वो अमेरिका या चीन किसी की दया पर रहे। भारत अपने आप में अपनी दावेदारी दे दें और उसको मनवाने में सक्षम है।
ठीक नीता जी।
हाँ जी, वही मैं कहना चाह रही हूँ कि 1974 जब एनएसजी आए थे, ग्रुप बना था, तब से और अब में भारत की पोजीशन में बहुत फर्क आ गया है।
हम्म।
और भारत एक सबसे बड़ी डेमोक्रेसी और इसकी इज्जत अमेरिका करता आ रहा है और अभी भी करता है। तो मुझे ये लगता है कि जिस तरह से अमेरिका का और बड़े देशों का सपोर्ट मिल रहा है, तो हो सक कम से कम अगर आ, मुझे नहीं पता अभी इसमें भारत सक्सेसफुल होगा या नहीं एनएसजी में, आशा मुझे पूरी है, लेकिन एक जो इससे मैसेज पहुंचा है पूरी दुनिया में और साथ ही चाइना में, तो जिस तरह पाकिस्तान को इस्तेमाल करके इस तरह के हथकंडे चाइना इस्तेमाल कर रहा है भारत के अगेंस्ट, तो बहुत ही जल्दी ये ये सब हथकंडे, इस तरह के प्रयास उसके फेल होएंगे और उसकी छवि दिन पर दिन पूरे इस संसार में गिरती ही चली जाएगी।
ठीक। चलिए, तो उम्मीद करते हैं, अब देखिए दो तीन दिन बाद क्या कुछ फैसला होता है। 24 तारीख को इस पूरे मामले पर जो है चर्चा होनी है, चर्चा होती है कि नहीं भारत की एंट्री पर, यह भी अपने आप में बड़ा सवाल है। जी बहुत जी।
कभी पता था कि एनएसजी की मीटिंग हो चुकी है, ये कम बड़ी बात है।
ये बड़ी बात जी।
देश के हर आदमी को जो है इस बात की चिंता है कि एनएसजी की मेंबरशिप मिले, लेकिन आज से पहले किसी को पता भी नहीं था कि एनएसजी की मीटिंग क्या होती है, उसका मतलब क्या है।
ठीक। हम्म।
आज इन छोटी छोटी चीजों पे जितने अवेयर हम हुए हैं, दुनिया भी अवेयर हुई है।
हम्म। बिल्कुल। चलिए आप बात करते हैं जरा आज के दूसरे मुद्दे की, और दूसरा मुद्दा जुड़ा हुआ है दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से। आपको बता दें कि 400 करोड़ रुपए के टैंकर घोटाले में उनके खिलाफ एफआईआर हुई और एफआईआर के बाद बौखला गए अरविंद केजरीवाल। एक के बाद एक उन्होंने फिर से सीधा हमला किया प्रधानमंत्री के ऊपर और क्या कुछ कहा एक एक करके आपको तमाम बयान भी पहले उनके सुनाते हैं। तमाम खास मेहमान हमारे साथ बने हुए हैं। सबसे पहले सुनते हैं क्या कुछ कहा गया अरविंद केजरीवाल की तरफ से।
तो एक प्रश्न ये उठता है कि नरेंद्र मोदी जी मुझ पे सीबीआई की रेड क्यों करा रहे हैं, मुझ पे ये झूठी सच्ची एफआईआर क्यों करा रहे हैं? उसका कारण ये है कि मोदी जी ने बाकी सबको रेड करा के, झूठे केस करके, एफआईआर करके डरा दिया, धमका दिया। अकेला मैं खड़ा हूँ चट्टान की तरह जो मोदी जी के कुकर्मों के खिलाफ आवाज उठा रहा हूँ और उसके खिलाफ संघर्ष कर रहा हूँ। इसीलिए नरेंद्र मोदी जी मेरे को डराना चाहते हैं, धमकाना चाहते हैं, तोड़ना चाहते हैं, लेकिन आज मैं कहना चाहता हूँ, आदरणीय नरेंद्र दामोदर दास मोदी जी, आप जो मर्जी कर लीजिए, ना मैं झुकने वाला हूँ, ना मैं डरने वाला हूँ और ना मैं टूटने वाला हूँ। मेरे खिलाफ एक एफआईआर दर्ज की गई है। इन्होंने छह महीने पहले भी मोदी जी ने मुझ पे सीबीआई की रेड कराई थी। छह महीने हो गए, सारी सीबीआई को जाँच करते करते इतने बड़े बड़े अफसर जाँच कर रहे हैं, एक पैसा नहीं मिला इनको। सीबीआई की रेड का खर्चा भी नहीं निकला इनका। यहाँ तक कि कोर्ट ने भी सीबीआई की रेड के खिलाफ पिक्चर्स जारी की हैं, तो इसका मतलब सीबीआई की रेड पूरी फर्जी थी। उसी तरह से ये पूरी एफआईआर भी फर्जी है, इसमें भी कुछ नहीं निकलने वाला।
चलिए, तमाम खास मेहमान बने हुए हैं हमारे साथ। एक के बाद एक कई आरोप लगाए गए। कहे मैं प्रधानमंत्री के कुकर्मों के खिलाफ अकेला खड़ा हूँ, मैं सोनिया गांधी, राहुल गांधी, रॉबर्ट वाड्रा नहीं हूँ जो डरने को, जो डर जाऊँगा। ये भी कहा गया कि रॉबर्ट वाड्रा से जैसे सेटिंग कर ली है उस तरह की सेटिंग आप मेरे साथ नहीं कर सकते हैं। इससे पहले भी आपको बता दें, अरविंद केजरीवाल समय समय पर प्रधानमंत्री पर काफी सारी अशोभनीय टिप्पणियां कर चुके हैं। इससे पहले उन्होंने मनोरोगी तक कह दिया था प्रधानमंत्री को। क्या वजह है पुष्पेंद्र जी, आपकी, आपसे पहला सवाल जानना चाहेंगे कि तमाम चीजों पर काफी आक्रामक रुख रखने वाले अरविंद केजरीवाल, जब उनके ऊपर कोई सवाल उठते हैं तो वो इतने बौखला क्यों जाते हैं, इतने बिखर क्यों जाते हैं?
आपको याद होगा कि ये पूरी पार्टी जब सत्ता में आई थी तो उस जमाने एक लोकपाल बिल की बड़ी चर्चा हो रही थी।
हम्म।
और बार बार जब जो लोग सत्ता में थे उस वक्त इत्तेफाक से भारतीय जनता पार्टी तो सत्ता में नहीं थी, तो लोग बार बार ये कहते थे कि देखिए साहब, आप लोकपाल लाइए, जितने भ्रष्टाचारी उनको आप दे दीजिए सारी फाइलें, वो सब बता देंगे।
हम्म।
तो जब सवाल ये हुआ कि जब इनकी पार्टी के अंदर कुछ लोगों को सरेआम पकड़ा गया और ये कहा गया कि साहब ये आपका आदमी फला जगह इन्वॉल्व है, इसको आपने टिकट दी है, ये घोटाले में इन्वॉल्व है, ये बलात्कार में इन्वॉल्व है, तो ये क्या कहते थे, हमने जाँच कर ली है।
हम्म।
तो लोग ये पूछते थे कि भाई आप दूसरे की जाँच तो कराना चाहते हैं यूएनओ से, और अपनी जाँच में आप ही कह देते हैं कि हमने जाँच कर ली है, हमारा जो अपना लोकपाल है, जो अपने हमने दो जोकर बिठा रखे हैं,
ठीक है, ऐसा सब गलत है।
हम्म।
उनसे हमने जाँच करा ली है और अब उसको सवाल नहीं पूछना चाहिए। केजरीवाल के बारे में मैं फिर कह रहा हूँ, ये भारतीय राजनीति में एक ऐसा अराजक तत्व पैदा हुआ है जो इस जो जो बीजेपी और कांग्रेस मेरे लिए कोई बहुत महत्वपूर्ण नहीं है। ये महत्वपूर्ण यह है कि ये अराजक शख्स जो है, मुझे नहीं पता कि कितना फोर्ड फाउंडेशन के नाम से कबीर को पैसा आया, मुझे नहीं पता कि फोर्ड फाउंडेशन के नाम से कितना इंडिया अगेंस्ट करप्शन को पैसा आया। ये आदमी इस देश के स्टैब्लिश जितने भी संस्थान हैं, चाहे वो इलेक्शन कमीशन हो, चाहे राष्ट्रपति का हो, चाहे जुडिशरी हो, चाहे लेजिस्लेटिव हो, तमाम सारे जितने भी हमारे संस्थान हैं, इंस्टीट्यूशंस हैं, उनको धत्ता बताना चाहता है और इस देश के अंदर एक ऐसी अनार्किस्ट सिचुएशन पैदा करना चाहता है जिससे वो तमाम ताकतें जो देश विरोधी इस देश में मौजूद हैं, वो तमाम ताकतें जो इस देश के खिलाफ बाहर से काम कर रही हैं, उनको एक प्लेटफॉर्म मिल जाए, उनको एक जस्टिफिकेशन मिल जाए कि यहीं के लोगों से इस पूरी चीज को आग लगाओ और फिर पूरी दुनिया में बदनाम करो। आपको याद होगा, मैं एक छोटी सी घटना की बात कहता हूँ, इसे पार्टी पॉलिटिक्स से हटके देखिए आप।
जी।
पूरे पाकिस्तान के अंदर आए दिन शिया सुन्नी मारे जाते हैं, आए दिन अहमदियों का कत्ल होता है, आए दिन कादियानों का कत्ल होता है, खुलेआम होता है, पूरी दुनिया जानती है, उसकी बड़ी बड़ी खबरें छपती हैं। लेकिन इस देश के अंदर हजारों बातें हुई, एक आदमी की गाजियाबाद में कुछ भीड़ में कुछ पागलों ने, कुछ दीवानों ने, कुछ मिसगाइडेड लोगों ने उसकी हत्या कर दी। लेकिन वो हत्या अमेरिका से लेकर रशिया और यूनाइटेड नेशन और फ्रांस तक में गाई गई कि भारत इंटॉलरेंट हो गया है। आप देखिए कि कितनी जड़ें मजबूत हैं इनकी, मीडिया घराने भी इनके साथ मौजूद हैं, तमाम एनजीओ इनके साथ मौजूद हैं, और पूरा पाकिस्तान जो पूरी दुनिया के लिए इंटॉलरेंट है उसके बारे में चर्चा कभी अमेरिका में नहीं हुई है। आप इस बात को लिख लें, ये बीजेपी रहे या कांग्रेस रहे, ये मेरे लिए महत्वपूर्ण नहीं है। आज राष्ट्रपति को भी घसीट लिया गया है, इससे पहले इलेक्शन कमीशन को भी घसीट लिया गया है, आप प्रधानमंत्री के पद पे अटैक कर रहे हैं लगातार। मुझे इसमें कोई दो राय नहीं है कि आप राजनीति करें, लेकिन एक के बाद एक देखें इस आदमी को। जितेंद्र तोमर पकड़ा गया तो क्या कहा जाता था?
कि फर्जी डिग्री नहीं है। जब वो पकड़ के कोर्ट में आ गया तो उस पर चुप्पी साध ली। सोमनाथ भारती ने क्या किया, फिर उस पर चुप्पी साध ली। फिर आपने 400 गुना अपनी सैलरी बढ़ाई, जैसी बवाल हुआ तो आपने ऑड इवन का मामला ला दिया।
हम्म।
ऑड इवन में आपने मीडिया को खरीदने के लिए यह किया कि आप जो विज्ञापन देते हैं वो गुजरात में, वो मध्य प्रदेश के अंदर, वो पंजाब में छपता है, आप मुँह बंद करना चाहते हैं।
ठीक।
आपने दिल्ली के अंदर मीडिया घरानों को पैसा पहुँचाया है, मीडिया घराने के लोगों को यहाँ के दिल्ली के इकतीस से बत्तीस कॉलेज के अंदर आपने गवर्निंग बॉडी में रखा है, तो आप कर क्या रहे हैं?
हम्म। ठीक।
कोई कहा दो चार मामला नहीं है, ये शख्स इस देश की राजनीति के लिए एक बहुत बड़ा खतरा है, इसका राजनीतिक तौर पे मरना बहुत जरूरी है।
जी। चलिए एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक ले रहे हैं, तुरंत लौट रहे हैं और ब्रेक के बाद ये सवाल करेंगे कि सीधे प्रधानमंत्री पर हमला करके क्या अपना कद बढ़ाना चाहते हैं अरविंद केजरीवाल? इस सवाल का जवाब छोटे से ब्रेक के बाद। Ghatna Chakra में ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। हम बात कर रहे हैं दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की, जिनके खिलाफ एफआईआर होने के बाद काफी बौखला गए हैं, काफी आक्रामक तरीके से प्रेस कॉन्फ्रेंस की। क्या कुछ इसके मायने हैं और क्यों इस तरह की भाषा का लगातार वो इस्तेमाल कर रहे हैं, तमाम पहलुओं पर हम बातचीत कर रहे हैं। रामसागर जी, जिस तरीके से लगातार सीधा वो जब भी कोई बात होती है तो अटैक सीधा प्रधानमंत्री पर वो करते हैं, क्या इस, इस अटैक के जरिए वो अपना कद बढ़ाना चाहते हैं और एक मैसेज मीडिया के जरिए देखना चाहते हैं, देना चाहते हैं कि अगर उनसे कोई मुकाबला कर सकता है तो वो मैं हूं? तो क्या अभी से 2019 की तैयारी में जुट गए अरविंद केजरीवाल? क्या या इस तरीके से देख सकते हैं क्या इसे?
देखिए, एक कहा जाता है कि दिल्ली राज्य के मुख्यमंत्री की औकात किसी दूसरे राज्य के मुख्यमंत्री के एक पौए के बराबर है, मतलब क्वार्टर के बराबर। दिल्ली को न पूर्ण राज्य का दर्जा है न कुछ है। अब उसके बाद अपने मुँह मियाँ मिट्ठू, ये देखता ए, अरविंद केजरीवाल की स्ट्रेटजी है कि अगर मैं प्रधानमंत्री की आलोचना करूँगा तो मीडिया सुनेगा हमको, और जो दो चार निठल्ले किस्म के राजनीतिज्ञ हैं जिनको न्यायालय ने आज के दिन में आरोपित करके चुनाव लड़ने के भी अयोग्य घोषित कर दिया है, वो और उनके एलाई लोग मेरे साथ आएँगे और हमको कुछ एक संजीवन बूटी मिल जाएगा। अभी पंजाब का चुनाव है, आज सवेरे मेरे किसी मित्र ने एक फोटो भेजा है, इनके बड़े वाचाल सांसद हैं वहां के, वो शराब पी के उसके नशे में इतने टुन्न हैं कि दोनों सिक्योरिटी ऑफिसर उनका जो है बाएँ दाहिने हाथ पकड़ के उनको किसी तरह चला के गाड़ी की ओर ले जा रहा है।
हम्म जी मेरे पास भी है जी।
उसके बावजूद वो वहाँ नशाबंदी का विरोध, वो वहाँ कह रहे हैं कि पंजाब में नशा का ये छाया हुआ है। तो ये हिट एंड रन वाले स्थिति है और इन्होंने अपना राजनीतिक जो विचारधारा अपनाई है इन्होंने, वो वही अपनाई है जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में चीन अपना रहा है। एक दूसरी बात, ये आदमी कहता है कि मैं राहुल गांधी के तरह डरता नहीं हूँ। अरे भैया, मैं तो विरोध कांग्रेस का समर्थक नहीं रहा, नहीं हूँ। राहुल गांधी को मैंने डरते नहीं देखा है राजनीति में, मुकाबला करते हैं, धरना देते हैं, प्रदर्शन करते हैं, बोलते हैं वो। अब तुम अपनी तुलना करो कि तेरे अंदर कितनी हिम्मत है। आज तीन दिन से भाजपा का एक एमपी तुम्हारे दरवाजे पर डायलॉग के लिए बैठा हुआ था। अभी शाम में वो उसका अनशन तुड़वाए हैं माननीय गृह मंत्री जी जाके। तुम्हारी इतनी तो हिम्मत नहीं हुई कि तुम दरवाजे पर आके और उस एमपी से तुम डायलॉग कर सको, उससे बात ही कर सको, क्षमा ही कर सको। तेरे गले के नीचे पानी कैसे उतरा होगा जब तीन दिन से तेरे दरवाजे पे कोई आदमी, कोई चुना हुआ प्रतिनिधि, एक सांसद बिना अन्न जल ग्रहण किए हुए तेरे दरवाजे पर बैठा होगा। ये बहुत निकृष्ट सोच का व्यक्ति है। अभी आप देखिए, मेरे जानकारी, मेरे नॉलेज में ये बात आया है कि सत्तर विधानसभा क्षेत्रों में पांच पांच इन लोगों ने वर्कर अपॉइंट कर रखे हैं, पता नहीं क्या उसका टेक्निकल नाम इन लोगों ने दिया है, और उसको 20 से पच्चीस हजार रुपए प्रति माह ये लोग तनख्वाह देते हैं।
जी।
तो अब इसके हिसाब से सोचिए कि कितना धन आ रहा है, वो धन कहां से आ रहा है इनके पास? बजट में तो प्रावधान है नहीं उस धन का। इसी तरह से ये 400 करोड़ का टैंकर घोटाला 12 महीने से लगभग, ये 11-12 महीने से सरकार में है। आज इन्होंने कुछ अधिकारियों को सस्पेंड, निलंबित किया। भैया तुम ईमानदार थे तो ये पहले भी कर सकते थे, सारी फाइलें तुम्हारे पास थी। मुख्यमंत्री जो है वो चेयरमैन, पदेन चेयरमैन होता है दिल्ली में ये जल बोर्ड का, तो ये सारी कार्रवाइयां कर सकते थे।
जल बोर्ड का।
तो ये बड़े दोगले मानसिकता के व्यक्ति लोग हैं, इनके मन क्रम वचन तीनों से ये लोग सिर्फ इसी में चक्कर में लगे रहते हैं कि मैं लाइन ब्लाइट में रहूं और देश का सत्यानाश कैसे करूं, देश विरोधी ताकतों के साथ मिलके उसी षड्यंत्र में इन लोगों का जीवन बीत रहा है।
ठीक। ठीक जी। हम्म। जी। चले। आनंद साहू जी, अरविंद केजरीवाल कह रहे हैं कि आपकी हिम्मत नहीं हुई राहुल गांधी, सोनिया गांधी, रॉबर्ट वाड्रा के खिलाफ कुछ करने की, मेरे ऊपर ही सीबीआई की रेड करवा देते हैं, मुझ पर ही जो है एफआईआर करवाते हैं, क्योंकि डरते हैं प्रधानमंत्री मोदी हमसे।
चोरी तुम करोगे तो एफआईआर किस पे होगा?
देखिए, सबसे पहले तो आ, मुझे लगता है कि केजरीवाल जी बहुत डरे हुए हैं, बहुत बुरी तरह से डरे हुए हैं।
हम्म।
मुझे लगता है हार्ट उठ का अटैक ना आ जाए उनको, जितना डरे हुए हैं, अनाप शनाप गालियां देते हैं तब भी वो पीएम साहब को टारगेट करते हैं। और कोई ऐसी संस्थान नहीं है जिसको उन्होंने छोड़ रखा है, सब गलत। केवल वही एक व्यक्ति हैं जो बिल्कुल हरिश्चंद्र हैं और एकदम बिल्कुल पाक साफ हैं। आप देखिए महेश गिरी जी के नाम लिया उन्होंने। आपको पता है एक डॉक्टर का हत्या हो गया था दिल्ली में।
हम्म।
विपुल जी, आपको पता होना चाहिए कि उस डॉक्टर के परिवार में इसका कुल खानदान का कोई नहीं गया, ना ये खुद गए, क्योंकि वो व्यक्ति हिंदू था।
जी।
और ये इतना गिरे हुए इंसान है कि अगर वहीं कोई तुष्टिकरण की बात आ जाती, कोई दूसरे धर्म के होते तो वहाँ जाके फ़ोटो खिंचवाता ये। और जो जो मर्ज़ी गालियाँ देता दूसरे को, लेकिन वो नारंग साहब के यहाँ कभी नहीं गया वो। तो ये जैसे ही खान जी का मर्डर का विषय आ गया, भाजपा को आरोपित कर दिया, और वो भी महेश गिरी जैसे पाक साहब व्यक्ति को, महेश गिरी ने पकड़ लिया उनका पैर कि आ जाओ तुम मैदान में, कौन गर्दन पकड़ लिया, पहले तो पैर पकड़ा कि तू आ जा पहले अपने बहस में, जब नहीं आया तो उसका गर्दन पकड़ लिया उसके घर पे घुस के, कहा कि अब यहाँ तो आ जाओ कम से कम, तुम्हारी हैसियत है तो सामने आके बहस कर ले, यहीं खुला बहस की चुनौती दे दिया उन्होंने।
पैर नहीं पकड़ा, गर्दन पकड़ा।
अब वहाँ भी नहीं आया, वो कहता है कि भाई ये क्या हो गया, सांसद यहाँ आके ये करने लग गया, यहाँ पर धरना दे रहा है।
जी जी। ठीक ठीक। हम्म।
देखिए ऐसा है, केजरीवाल का कोई भी प्रेस ब्रीफिंग देख लीजिए, हर एक ब्रीफिंग में एक मिनट के अंदर तीन चार बार तो पीएम का नाम लेते हैं वो, क्योंकि
जी।
तो भगवान का नाम नहीं
उनकी औकात ही नहीं है, अपना औकात कुछ काम का एक विषय नहीं है।
चल जी जी जी।
तो मुझे लगता है आने वाला समय में कहीं अतिशयोक्ति नहीं होगी।
समय जी जी। जी जी।
अगर दिल्ली की जनता जिस झाड़ू छाप में उनको जिताया था, झाड़ू लेके दौड़ाने लग जाए तो फिर वही सुन लीजिए,
ठीक ठीक। चले नीता जी समय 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 समय
विपुल जी विपुल जी
अगर सुन लीजिए एक बात और सुन लीजिए, अगर दिल्ली पुलिस के ऊपर
समय समाप्त जी जी समय समाप्त हो गया जी।
विपुल
आरोप लगाते हैं, अगर दिल्ली पुलिस छोड़ दे तो अभी महेश गिरी जी वहाँ धरना नहीं देते, उनके घर में घुस के उसके छाती में चढ़ के
जी ठीक जी। चलिए। चलिए चलिए ऐसे शब्दों का इस्तेमाल
नहीं, लोकतंत्र में
बताते कि तुम
आप आप
लोकतंत्र में ये सब नहीं होता।
गलत हो और गलत काम कर रहे हो, उसका
जी चलिए ठीक। नीता जी नीता जी आपकी टिप्पणी।
विपुल जी, मुझे उस कहानी की याद आती है कि
खामियाजा भुगतना पड़ेगा।
नीता
एक पिंजरे में बंद है शेर और बाहर बच्चा छोटा था, उनके ऊपर, उसके ऊपर थूक रहा है, अपने को बहुत विशाल समझ रहा है। उसी प्रकार से कुछ यहाँ पे इनका भी हाल है। ये केवल सोनिया जी, राहुल जी और लोगों को कुकर्मी कह के उनके ऊपर आरोप लगा के, लांछन लगा के, ये अपनी जो अंदर इनकी जो अति महत्वाकांक्षा इनके अंदर है, बहुत ज्यादा स्ट्रांग, उस वो झलकती हैं और लगता है ये उनको प्राप्त करने के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हैं। यहाँ की देश के प्रधानमंत्री के लिए इस तरह से शब्द प्रयोग करना या किसी के लिए भी, जो आप राहुल और सोनिया जी के लिए कहते हैं कि वो डरपोक हैं, इस तरह के शब्द किसी भी प्रदेश के मुख्यमंत्री को बिल्कुल शोभा नहीं देते।
हम्म।
और केवल मैं कहती हूँ कि इस, ये आने वाले चुनाव के लिए इस तरह के हथकंडे अपनाना चाह रहे हैं, जो कि उल्टे इनको उल्टा असर पड़ेगा इनके ऊपर।
जी। हम्म। ठीक। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया अनीता जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपका आनंद साहू जी पुष्पेंद्र जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद शर्मा जी इस आज की चर्चा में शामिल होने के लिए। बहुत फ़िलहाल Ghatna Chakra को यहीं समेटते हैं। आप देखते रहिए Jain Tv. नमस्कार।